हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to AffairsCloud learn to lead, this is Ashu और आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो आज दोपहर को आई कि जस्टिस NV Ramana जी को नया Chief Justice of India घोषित कर दिया गया है। क्योंकि जो अभी हमारे Chief Justice of India हैं एस ए बोबडे जी, उनका टाइम पीरियड जो है वो अप्रैल में ख़त्म होने वाला है, जिसके बाद जो है वो किसको लगाया जाएगा, NV Ramana जी को लगाया जाएगा। तो आज आ, अभी जो है रिसेंटली दोपहर के अंदर जो है वो प्रेसिडेंट ने भी अप्रूवल दे दी गई है कि NV Ramana जी को नया Chief Justice of India लगाया जाएगा। तो आप लोगों ने याद रखना है कि यार forty eighth chief justice of India जो है वो होंगे ये। तो आपने बिल्कुल इस न्यूज़ के साथ बने रहना है और हम इसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे और ये 2021 का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है जो आपको हर Exam में मिलने के चांसेस होंगे। लेकिन यार आगे बढ़ने से पहले, इससे पहले कि मैं आपके साथ कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डिस्कस करूं, उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं। तो यार स्टार्ट करते हैं, इसके साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपने याद रखना है कि NV Ramana जी जो हैं वो forty eighth chief justice of India होंगे। बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे कि फोर्टी सेवन्थ हैं सर या फोर्टी एट्थ हैं, याद रखना है फोर्टी सेवन्थ जो हैं वो कौन हैं, वो हैं हमारे पास एस ए बोबडे जी जो अभी आ, हैं हमारे Chief Justice of India. और आपको ये पता होना चाहिए उनको 2019 में अपॉइंट किया गया था इन नवंबर, तो वो forty seven chief justice of India बने थे, अभी फोर्टी एट्थ होंगे। और NV Ramana जी जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर आए थे वो 2014 में एज ए जज जो है वो आए थे। और chief justice of India Sharad Arvind Bobde ji जो है वो रिटायर हो रहे हैं 23 अप्रैल को, मतलब आज से अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट 15 दिन के बाद जो है वो रिटायर हो रहे हैं। तो 24 अप्रैल को जो है वो Chief Justice of India को ओथ दिलाई जाएगी, उनको शपथ दिलाई जाएगी और उनका टाइम पीरियड दोस्तों कब तक है, 2022 तक उनका टाइम पीरियड है। इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि वो कौन-कौन सी हाई कोर्ट में रह चुके हैं। तो कौन-कौन सी हाई कोर्ट में रह चुके हैं दोस्तों, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में रह चुके हैं, दिल्ली हाई कोर्ट में भी रह चुके हैं। इवन एक और आपको बता देता हूं कि वो एडवोकेट जनरल भी रह चुके हैं। एडवोकेट जनरल दोस्तों स्टेट में एक हाईएस्ट लॉयर की पोजीशन होती है जो स्टेट गवर्नमेंट के लिए काम करता है। और साथ ही साथ याद रखना है कि एडवोकेट जनरल भी रह चुके हैं कौन सी स्टेट के, आंध्र प्रदेश से, क्योंकि यार ये बिलोंग भी कौन सी स्टेट से करते हैं, आंध्र से ही बिलोंग करते हैं। ये भी आप जो है वो साथ में याद रख सकते हो। तो आप आगे देख सकते हो कि 27 अगस्त 1957 में उनका जन्म हुआ था, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में। और जो बच्चे आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं यार वो इसको याद रख लें, वो उनके लिए इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज कृष्णा रिवर से आप कृष्णा डिस्ट्रिक्ट का नाम जो है वो याद रख सकते हो। इनका पूरा नाम याद रखना है, ये क्वेश्चन बहुत से Exam में पूछा जाएगा। पूरा नाम क्या है, आ, पूरा नाम है इनका नुथालापति वेंकटा रमाना। तो याद रखेंगे नुथालापति वेंकटा रमाना, और या फिर आपने याद रखना है NV Ramana. और जो अपॉइंटमेंट है दोस्तों वो कौन से आर्टिकल के अंदर होती है, आर्टिकल 124। ये आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जिसमें सुप्रीम कोर्ट के Chief Justice of India और बाकी जजेस को अपॉइंट किया जाता है। और ये आप आज का नोटिफिकेशन देख सकते हो, सिक्स्थ ऑफ अप्रैल 2021 का, जो कि प्रेसिडेंट की तरफ से ऑफिशियल गैजेट में जो है वो अप्रूवल मिली है और secretary of government of India Varun Mitra ji ने आ, ये साइन किया है और 124 आर्टिकल के अंदर उनको as a supreme court of का Chief Justice of India जो है वो मान लिया गया। 24 अप्रैल 2021 को जो है उनका टाइम पीरियड स्टार्ट होगा और कब तक रहेंगे वो? 2022 तक रहेंगे। कौन से मंथ तक? अगस्त तक। तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपने याद रखने हैं? 48 Chief Justice of India, पूरा नाम क्या है? पूरा नाम है नुथालापति वेंकटा और साथ ही साथ कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं? आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं। और अभी कौन है? अभी हैं हमारे पास एस ए बोबड़े जी, वो सारे बच्चों को पता है। और साथ ही साथ आपने याद रखना है कि ये पहले क्या पोजीशंस पे रह चुके हैं। पहले ये रह चुके हैं chief justice Andhra high court के, चीफ जस्टिस रह चुके हैं दिल्ली हाई कोर्ट के और साथ ही साथ ही एडवोकेट जनरल भी रह चुके हैं आंध्र प्रदेश के। तो ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है। लेकिन इसी के साथ एक दो पॉइंट्स मैं और डिस्कस कर लेता हूं आपके पास Chief Justice of India से रिलेटेड और साथ ही सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है उसको जो स्टार्ट किया गया था वो 28 जनवरी 1950 को किया गया था, मतलब हमारे रिपब्लिक डे के दो दिन बाद जो है वो इसका इनॉग्रेशन जो है वो किया गया था। आर्टिकल 124 से लेके 147 तक दोस्तों कौन से पार्ट में आता है? Part fifth of the constitution. आपको पता है हमारे पास टोटल पार्ट्स जो हैं वो करंटली कितने हैं? आ, वैसे 22 पार्ट्स हैं, लेकिन अगर हम बाद वाले जो ऐड किए हैं उसको भी मिला ले तो कितने पार्ट्स हो जाएंगे? 25 हो जाएंगे। और आपको पता है कि 123 नंबर आर्टिकल प्रेसिडेंट का है, 148 नंबर आर्टिकल जो है वो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का है। तो इसका मतलब याद रख सकते हो कि 124 से लेकर 147 तक सारे आर्टिकल किससे रिलेटेड हैं? सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड हैं। और सुप्रीम कोर्ट की दोस्तों स्ट्रेंथ कितनी है करंटली? 34 जजेस हैं। काफी बच्चे अभी भी पुरानी बुक्स को पढ़ रहे हैं तो उसमें लिखा हुआ है 31 जजेस हैं। तो याद रखना है कितने जजेस हैं? 34 जजेस हैं, जिसमें एक Chief Justice of India है और 33 अदर जजेस हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा इससे पहले ये स्ट्रेंथ 31 ही थी, लेकिन 2019 में नंबर ऑफ जजेस को बढ़ाने का एक बिल पास किया गया और उस बिल के अंदर जो है ये रखा गया कि स्ट्रेंथ कितनी हो जाएगी, 34 हो जाएगी। तो ये भी याद रखना है कि 2019 में इसको बढ़ाया गया। लेकिन क्या आपको पता है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था 1950 में, तो उसके अंदर जो है वो कितने जजेस फिक्स किए गए थे? स्टार्टिंग में दोस्तों कितने थे? 8। ये आपने याद रखना है, ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जा सकता है अच्छे exam में, खास करके एसएससी में, कि कितने जजेस स्टार्टिंग में थे सुप्रीम कोर्ट में। तो 8 थे, आज 34 हैं। कौन से आर्टिकल से लेके कौन से तक है? 124 से 47 तक, और 124 में लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो जजेस को क्या करेंगे? अपॉइंट करेंगे। और इसी के साथ मैं आपको बता देता हूं कि Chief Justice of India की अपॉइंटमेंट कैसे होती है। काफी बच्चों को पता है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट कर देते हैं, लेकिन यार एक दो चीजें आपने और इसमें रखनी है जो सरकार की तरफ से मेमोरेंडम बताया जाता है कि हम इस तरह से जजेस को अपॉइंट करते हैं। तो Chief Justice of India को अपॉइंट करने के लिए जो पहले Chief Justice of India बैठा हुआ है कुर्सी पे, तो यार उससे जो है वो पूछा जाता है। मतलब सबसे पहले तो ये ध्यान में रखना होता है कि वो जो जज अपॉइंट हो रहा है Chief Justice of India वो सीनियर मोस्ट जज होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सीनियर मोस्ट जज होना चाहिए। फिर आ, पूछा जाएगा जो इनकम्बेंट, मतलब जो अभी Chief Justice of India है उससे पूछा जाएगा कि भाई आप किसका नाम रिकमेंड कर रहे हो। तो बाय डिफॉल्ट जो सबसे सीनियर मोस्ट होगा उनका नाम जो है वो रिकमेंड किया जाएगा। जैसे अभी हम एग्जांपल ले लें कि एस ए बोबड़े जी हैं अभी, और उन्होंने नाम किसका रिकमेंड कर दिया? एनवी एनवी Ramana जी का। तो NV Ramana जी का जब नाम रिकमेंड कर दिया तो इसका मतलब ये किसको देंगे ये नाम, ये नाम देंगे मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को, मतलब union minister of law justice and consumer affairs. और दोस्तों आपको पता ही है यूनियन मिनिस्टर ऑफ लॉ कौन है अभी, रविशंकर प्रसाद जी हैं। नेक्स्ट फिर क्या होगा कि जब ये नाम उनके पास आ जाएगा यूनियन मिनिस्टर ऑफ लॉ के पास, तो यूनियन मिनिस्टर ऑफ लॉ जो है वो प्राइम मिनिस्टर को रिकमेंड करेंगे नाम। अगर प्राइम मिनिस्टर को ठीक लगता है तो वो आगे प्रेसिडेंट को एडवाइस कर देंगे कि अपॉइंटमेंट कर दो। जो आज की डेट में आपने नोटिफिकेशन देखा वो यही है कि प्रेसिडेंट ने ये अब अपॉइंटमेंट जो है वो दे दी है कि आप 24 अप्रैल को जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हो as a chief justice of India. तो इसमें क्या क्वालिफिकेशन दोस्तों रखी गई है, एक बार फटाफट मैं आपको बता देता हूँ क्वालिफिकेशन का, जो कि आपने याद रखना है। तो क्वालिफिकेशन में सबसे पहला पॉइंट तो यार क्या है कि वो सिटीजन होना चाहिए। ये बहुत जरूरी है कि वो क्या होना चाहिए, सिटीजन होना चाहिए। कोई भी पोस्ट है इंडिया में बाय डिफॉल्ट यार सिटीजन तो होना ही चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास कि यार वो हाई कोर्ट का जज होना चाहिए। किसी भी हाई कोर्ट का जज हो, किसी भी हाई कोर्ट का जज हो सकता है, आ, लेकिन पांच साल का कम से कम जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। किसी भी हाई कोर्ट का जज हो, हो लेकिन पांच साल का उसके पास कम से कम एक्सपीरियंस हो, या फिर वो किसी भी हाई कोर्ट का वकील भी हो सकता है लेकिन उसमें 10 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। और है मतलब ये दोनों में से अगर एक भी क्वालिफिकेशन सेटिस्फाई कर जाती है, चाहे वो चीफ जस्टिस हो किसी भी आ, आ, हाई कोर्ट का या जज हो किसी भी हाई कोर्ट का, पांच साल के लिए होना चाहिए, आ, उससे कम नहीं होना चाहिए, या फिर वो वकील हो किसी भी हाई कोर्ट का लेकिन दस साल से कम नहीं होना चाहिए। अगर इन दोनों में से कोई भी क्वालिफिकेशन सेटिस्फाई हो जाती है तो उसको जज अपॉइंट किया जा सकता है। चीफ जस्टिस की बात नहीं कर रहे, चीफ जस्टिस तो यार विद इन जजेस ही बनाया जाएगा सुप्रीम कोर्ट के। ये हम बात करें बाकी जजेस की जो कि सुप्रीम कोर्ट के अदर जजेस होते हैं, क्योंकि आपको पता है टोटल 34 जजेस हैं, एक चीफ जस्टिस हैं, बाकी 33 क्या हैं, सिंपल जजेस हैं। तो हम उनकी बात कर रहे हैं। तो सिटीजन होना जरूरी है, या फिर इन दोनों पॉइंट्स में से कोई भी एक क्वालिफिकेशन सेटिस्फाई कर जाए, या फिर प्रेसिडेंट की नजर में वो एक ऐसा बंदा हो जिसको नॉलेज यार बहुत है उस फील्ड की, तो बाय डिफॉल्ट प्रेसिडेंट उसको भी क्या कर सकते हैं, अपॉइंट कर सकते हैं। लेकिन वो भी एक कंडीशन इसमें रखी हुई है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन मिनिमम एज कोई डिस्क्राइब नहीं करता जजेस की। तो ये सारे पॉइंट्स आपने याद रखने हैं और जो जो चीजें मैं आपको बता चुका हूं, तो इस न्यूज़ के साथ ही हम आज इसको खत्म कर रहे हैं। और मैं हर रोज आपके लिए एक ऐसी न्यूज़ लेके आया करूंगा जो कि उस दिन की सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी। आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, नाम है करियर्स क्लाउड, और लिंक आपको जो है वो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उसमें लॉग इन करें और हमारे Current Affairs को सब्सक्राइब कर लें। एक साल की सब्सक्रिप्शन और दो साल की दोनों की सब्सक्रिप्शन आपको मिल रही है। हम आपको daily, weekly, monthly current affair provide कर रहे हैं। हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के current affair, special current affairs, topic wise PDF, state current affair, ये सारी चीजें दोस्तों प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन आप ऐप को डाउनलोड करने के बाद एक साल की या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और दोनों का प्राइस यार बहुत ज़्यादा कम है। और इसके ऊपर आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा अगर आप ash10 कोड का क्या करोगे, यूज़ करोगे। तो आज ही इसको सब्सक्राइब कर लें। और गाइस लाइक करना है आपने, और मैं हमेशा कहता हूं हमारा टारगेट को आपने अचीव करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को अगर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और ये AffairsCloud का प्रॉमिस है कि ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा ही करेगा। और PDF को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इसमें बहुत सी चीजें जो है वो आपको सीखने को मिलेंगी। Thank you guys for watching this video. इसी तरह से सपोर्ट करते रहें और लाइफ को बहुत ज्यादा सीरियस नहीं लेना। Life is फन हमेशा एंजॉय करें और साथ साथ पढ़ते रहें और खुश रहें। खुश रहेंगे तो exam जल्दी क्लियर होगा। Thank you guys again and take care, bye bye.